ओम शांति। सतयुगी नौ लाख आत्माओं को तैयार करने के लिए हम महान तपस्वी राजऋषि आत्माएँ विशेष आज परमात्मा वरदान लेने के लिए स्वयं को तैयार कर रहे हैं। इस शरीर में रहते शरीर की सभी बातें और दुनियावी बातों से स्वयं को डिटैच कर लें और एकाग्र करें मस्तक के बीच में। महसूस करें, मैं आत्मा सफ़ेद चमकता हुआ सितारा इस शरीर के भान से बिल्कुल अलग हो चुका हूँ, हल्का हो चुका हूँ। अपने मन और बुद्धि से मैं जगमगाता सफ़ेद सितारा प्रकाशमणि स्थूल दुनिया से ऊपर की ओर उड़ता जा रहा हूँ। बादलों से भी परे, पृथ्वी के ग्लोब से भी परे, सूर्य चंद्र तारागण से भी ऊपर और ऊपर पहुंच जाता हूँ सूक्ष्म वतन में, बाप दादा के पास।
बाप दादा बाहें पसारे मेरा स्वागत कर रहे हैं और अपने हाथ में मेरा हाथ लेकर सूक्ष्म वतन की सैर कराते हैं। एकाएक बाप दादा और मैं बिंदु रूप बनकर पहुंच जाते हैं परम धाम में। ये स्वर्ण लाल प्रकाश की दुनिया हमारा ओरिजिनल घर शांति धाम है। पहुंच जाती हूँ मैं सबसे ऊपर, शिव बाबा के बिल्कुल क्लोज। मैं आत्मा जैसे ही शिव बाबा को वो परम ज्योति को टच करती हूँ, मुझे महसूस हो रहा है कि परमात्मा सारी शक्तियाँ मुझ आत्मा में भी समाते जा रही है। जैसे जैसे ये परमात्मा शक्तियाँ मुझ आत्मा में प्रवेश करते जा रही है, मैं आत्मा समान और संपन्न बनते जा रही हूँ। स्वयं को सर्व शक्तियों से भरपूर करते हुए मैं आत्मा प्यारे पिता शिव बाबा और ब्रह्मा बाप परमधाम से नीचे सूक्ष्मवतन में आ जाते हैं।
बाप दादा के सम्मुख आ जाती हूँ मैं और बाप दादा मुझे पावरफुल दृष्टि दे रहे हैं। समा जाए इस शक्तिशाली दृष्टि में। बाप दादा अपना वरदानी हस्त मेरे सिर पर रखते हैं। और मुझे महावाक्यों से भरपूर कर रहे हैं। मेरे महान तपस्वी बच्चे, सर्वश्रेष्ठ मनसा शक्ति द्वारा चाहे कोई आत्मा सम्मुख हो, समीप हो, वह कितना भी दूर हो, सेकंड में उस आत्मा को प्राप्ति की शक्ति की अनुभूति करा सकते हैं। मनसा शक्ति किसी आत्मा की मानसिक हलचल वाली स्थिति को भी अचल बना सकती है। मानसिक शक्ति अर्थात शुभ भावना, श्रेष्ठ कामना। इस श्रेष्ठ भावना द्वारा किसी भी आत्मा के संशय बुद्धि को भावनात्मक बुद्धि बना सकते हैं। इस श्रेष्ठ भावना से किसी भी आत्मा का व्यर्थ भाव परिवर्तन कर समर्थ भाव बना सकते हैं।
श्रेष्ठ भाव द्वारा किसी भी आत्मा के स्वभाव को भी बदल सकते हैं। श्रेष्ठ भावना की शक्ति द्वारा आत्मा को भावना के फल की अनुभूति करा सकते हैं। श्रेष्ठ भावना द्वारा भगवान के समीप ला सकते हैं। श्रेष्ठ भावना किसी आत्मा के भाग्य की रेखा बदल सकती है। महसूस करें, मैं फरिश्ता बाप दादा के वरदानों के हस्त के नीचे और मुझ फरिश्ते द्वारा श्रेष्ठ भावना के प्रकंपन सारे विश्व में फैलते जा रहे हैं। ये श्रेष्ठ भावना हिम्मतवान आत्माओं का निर्माण कर रही है। सभी आत्माएं हिम्मतहीन से हिम्मतवान बनते जा रही है। इसी श्रेष्ठ भावना की विधि प्रमाण मंसा सेवा सर्वश्रेष्ठ सेवा हो रही है। बाप दादा अपनी शक्तिशाली दृष्टि देते हुए मुझ मास्टर सर्वशक्तिमान आत्माओं को वरदानी बोल से श्रृंगार कर रहे हैं। मीठे बच्चे, मनसा सेवा वर्तमान समय के प्रमाण अति आवश्यक है।
लेकिन मंसा सेवा वही कर सकता जिसकी स्वयं की मनसा अर्थात संकल्प सदा सर्व के प्रति श्रेष्ठ हो, निस्वार्थ हो, पर उपकार की सदा भावना हो, अपकारी पर भी उपकार की श्रेष्ठ शक्ति हो, सदा दातापन की भावना हो, सदा स्व परिवर्तन स्व के श्रेष्ठ कर्म द्वारा औरों को श्रेष्ठ कर्म की प्रेरणा देने वाले हैं। अभी कमज़ोर आत्माओं पर रहम की भावना रख, सहयोग देने की भावना रख, हिम्मत बढ़ाने का समय है। इसको कहा जाता है मनसा सेवाधारी। ये मनसा सेवा एक स्थान पर स्थित रहकर भी चारों ओर की सेवा करवा सकता है। वाचा और कर्म के लिए जाने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। ये मंसा सेवा कहाँ भी बैठे हुए कर सकते हैं। बाप दादा द्वारा ये वरदानी हस्त मुझे मनसा सेवा के लिए तैयार कर चुके हैं। मनसा सेवा रूहानी वायरलेस सेट है, जिस द्वारा दूर का संबंध समीप बना सकते हो। दूर बैठे किसी भी आत्मा को बाप के बनने का उमंग उत्साह पैदा करने का संदेश दे सकते हो।
जो वह आत्मा अनुभव करेगी कि मुझे कोई महान शक्ति बुला रही है, कुछ अनमोल प्रेरणाएं मुझे प्रेर रही है। जैसे कोई को सम्मुख संदेश दे उमंग उत्साह में लाते हो, ऐसे मनसा शक्ति द्वारा भी वह आत्मा ऐसे ही अनुभव करेगी जैसे कोई सम्मुख बोल रहा है। दूर होते भी सम्मुख का अनुभव करेगी। विश्व सेवाधारी बनने का सहज साधन ही मंसा सेवा है। परमात्मा महावाक्य है, जैसे साइंस वाले इस साकार सृष्टि से पृथ्वी से ऊपर अंतरिक्ष यान द्वारा अपना कार्य शक्तिशाली बनाने का प्रयत्न कर रहे हैं, स्थूल से सूक्ष्म में जा रहे हैं, तो बाबा कहते हैं सूक्ष्म शक्तिशाली होता है। बाबा की सारी सूक्ष्म शक्तियाँ मेरे द्वारा सारे विश्व में फैल रही है। महसूस करें इस परम सेवा को मेरे द्वारा होते हुए। मनसा शक्ति भी अंतर्मुखी यान है, जिस द्वारा जहाँ भी चाहो, जितना जल्दी चाहो पहुँच सकते हो। जैसे साइंस द्वारा पृथ्वी की आकर्षण से परे जाने वाले स्वतः ही लाइट हल्के बन जाते हैं, ऐसे मनसा शक्तिशाली आत्मा स्वतः ही डबल लाइट स्वरूप सदा अनुभव करती है।
जैसे अंतरिक्ष यान वाले ऊंचे होने के कारण सारे पृथ्वी के जहान के भी चित्र खींचने चाहे वहाँ के चित्र खींच सकते हैं। ऐसे साइलेंस की शक्ति से अंतर्मुखी बन इस यान द्वारा, मनसा शक्ति द्वारा किसी भी आत्मा को चरित्रवान बनने की, श्रेष्ठ आत्मा बनने की प्रेरणा दे सकते हो। साइंस वाले तो हर चीज़ पर समय और संपत्ति खूब लगाते हैं, लेकिन आप बिना खर्चे थोड़े समय में बहुत सेवा कर सकते हो। ये परमात्मा महावाक्य है हम बच्चों प्रति। बाप दादा हमें शक्तियों से भरपूर करते जा रहे हैं, ज्ञान खजाने से संपूर्ण बनाते जा रहे हैं और कहते हैं जैसे आजकल कहाँ कहाँ फ्लाइंग सॉसर उड़ती तस्करी देखते हैं, समाचार में सुनते हैं ना, वह भी सिर्फ लाइट ही देखने में आती है। ऐसे आप मनसा सेवाधारी आत्माओं का आगे चल अनुभव करेंगे कि कोई लाइट की बिंदी आई, विचित्र अनुभव करा के गई। यह कौन थे, कहाँ से आए, क्या देकर गए, यह चर्चा बढ़ती जाएगी। जैसे आकाश के सितारों की तरफ सबकी नज़र जाती है, ऐसे हम परमात्मा बच्चे विश्व सेवाधारी आत्मन हैं। ऐसे धरती के सितारे दिव्य ज्योति चारों ओर अनुभव करेंगे।
ऐसे शक्तिशाली मनसा सेवाधारी बनने का बहुमूल्य वरदान आज परमात्मा ने मुझे दिया है। इस सेवा से नौ लाख सतयुगी आत्माएं तैयार होनी हैं। तो बार बार अपने आप को इस सेवा में व्यस्त कर दें। बाबा के वरदानों से भरपूर होते हुए संपूर्ण और संपन्न शक्तियों से अनुभव करते हुए मैं फरिश्ता सूक्ष्मवतन से नीचे आ जाता हूँ। अपने इस स्थूल शरीर में मंसा सेवा का प्रैक्टिकल अभ्यास करने के लिए इस संपन्न और शक्तिशाली स्थिति को महसूस करने और कराने के लिए मैं अवतरित हुआ फरिश्ता पूर्ण रूप से मनसा सेवाधारी, श्रेष्ठ विश्व सेवाधारी परमात्मा बालक हूँ। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।